हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का GK_GST20 में स्वागत है। आज का वीडियो है नेशनल पार्क से रिलेटेड। इंडिया में जितने भी इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क और Wildlife Sanctuary है, इस वीडियो में उसके बारे में हम लोग देख लेंगे। और सारा एमसीक्यू है और कुछ कुछ जो इंपॉर्टेंट है मैं वो भी लेकर आया हूँ, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, क्योंकि यदि ये पूरा वीडियो आप कंप्लीट कर लिए तो नेशनल पार्क और Wildlife Sanctuary से आप लोग को लगभग क्वेश्चन इसी से एग्जाम में पूछा जाता है। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, name India's largest national park. India का सबसे बड़ा जो नेशनल पार्क है ये कौन सा है? तो इसका सही जो आंसर होगा ये ऑप्शन नंबर सी में हेमिस नेशनल पार्क, ये सबसे बड़ा नेशनल पार्क है। नेक्स्ट है, in which national park royal Bengal tiger is found. Royal Bengal tiger जो पाया जाता है ये पाया जाता है सुंदरबन नेशनल पार्क में। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। और ये कहाँ पे है? ये वेस्ट बंगाल में लोकेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, where is floating Keibul Lamjao national park situated. तो ये जो है सिचुएटेड ये है मणिपुर में, सॉरी मणिपुर मिजोरम में नहीं है, मणिपुर में है केबुल लमजाओ। और बहुत ही इंपॉर्टेंट है, याद रखिए, काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है। और ये एक फ्लोटिंग है, मतलब पानी के बीचों बीच आइलैंड जैसा है फ्लोटिंग। अगला है, where is Valmiki national park situated. Valmiki national park जो है ये सिचुएटेड है बिहार में। ऑप्शन नंबर इसका डी सही होगा। और बिहार में कुछ और important national park wildlife sanctuary है, वो भी एग्जाम में पूछा जाता है, वो भी देख लेते हैं। देखिए बिहार में जो इंपॉर्टेंट है मैं यहाँ पे सारा कुछ लिख दिया हूँ और एग्जाम में ये सारा पूछा हुआ है। यहाँ पे सिर्फ एमसीक्यू देख के मत जाइएगा, क्योंकि जो जो एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन मिल रहा है इसका स्क्रीनशॉट खींच के या फिर आप कॉपी में नोट कर सकते हैं। बिहार में एक है भीमबंध Wildlife Sanctuary, ये कहाँ पे है, इसका जगह भी पूछा था एक एग्जाम में एसएससी में, तो ये मुंगेर में है, मुंगेर डिस्ट्रिक्ट है बिहार का, वहाँ है। दूसरा है Gautam Buddha Wildlife Sanctuary, तो ये कहाँ पे है, ये गया में है। नेक्स्ट है कैमूर Wildlife Sanctuary, ये है कैमूर में। और उसके बाद है विक्रमशिला गैंगेटिक डॉल्फिन सेंचुरी, तो ये है भागलपुर में। ये वाला इंपॉर्टेंट है, ये पिछले दो तीन साल में बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है बिहार से। विक्रमशिला गैंगेटिक डॉल्फिन सेंचुरी कहाँ है, ये भागलपुर में है। नेक्स्ट देखते हैं, which national park is famous for one horn rhinoceros. तो इसके लिए जो फेमस है ये है Kaziranga national park, option number C में है और ये इसका सही आंसर होगा। ये है कहाँ पे, असम में। नेक्स्ट है, where is Dachigam wildlife sanctuary situated. तो डचीगम Wildlife Sanctuary जो सिचुएटेड है ये है जम्मू एंड कश्मीर में, इसका ऑप्शन नंबर सी होगा। और जम्मू एंड कश्मीर में एक और है जो एग्जाम में पूछा जाता है, ये है Kishtwar high altitude national park, ये भी याद रखें जम्मू एंड कश्मीर से, ये दोनों अल्टरनेट एग्जाम में पूछा गया है।
नेक्स्ट है where is Dampa wildlife sanctuary situated. तो डम्फा जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है ये सिचुएटेड है मिजोरम में। ऑप्शन नंबर इसका डी सही होगा। कुछ और देखते हैं मिजोरम में। मिजोरम में है मुलेन नेशनल पार्क और एक है तावी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ये दोनों इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे मैं अगेन बोल रहा हूँ कि जो एमसीक्यू यहाँ पे थर्टी दिया हुआ है सिर्फ उस पर सिर्फ आप पढ़ के नहीं जाइएगा, जो एक्स्ट्रा यहाँ पे बता रहा हूँ ये सब भी एग्जाम में पूछा गया है। नेक्स्ट है where is clouded leopard national park situated. तो क्लाउडेड लेपर्ड जो है ये सिचुएटेड है त्रिपुरा में। ऑप्शन नंबर इसका सी सही हो जाएगा। त्रिपुरा में और दो है, ये भी एग्जाम में पूछा गया, भीषण नेशनल पार्क और एक है रोवा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। रोवा वाला ज़्यादा बार पूछा गया है, इसको आप जरूर याद रखिए। नेक्स्ट देखते हैं name India's first national park. तो इंडिया का पहला जो नेशनल पार्क था ये जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क था। ऑप्शन नंबर ए इसका सही होगा। नेक्स्ट है where is Anshi national park situated. तो आंसी नेशनल पार्क जो सिचुएटेड है ये है कर्नाटका में। और कर्नाटका में कुछ और national parks और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, मैं वो वो भी दिखा दे रहा हूँ, आप ये भी अच्छे से इसको याद कर ले जाइए। कर्नाटका में देखिए बांदीपुर नेशनल पार्क है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, नागरहोले नेशनल पार्क है, बनरघट्टा नेशनल पार्क है, भद्रा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, मुद्दुमलाई टाइगर रिजर्व है। मेरा एक टाइगर रिजर्व पे भी वीडियो है, वो वीडियो में सारा कुछ कवर किया गया है। ऊपर आई बटन में उसका लिंक दे दिया हूँ, वो जाके भी देख सकते हैं। इंडिया का जो फेमस टाइगर रिजर्व है उसमें सारा कुछ कवर है। यहाँ पे देखिए ये जितना भी यहाँ पांच ठो है, पांचों का पांचों एकदम इंपॉर्टेंट है, किसी को भी छोड़ के मत जाइएगा क्योंकि एग्जाम में कभी भी इधर उधर से पूछ सकता है। तो आप एक नंबर श्योर कीजिए, लेकिन अच्छे से श्योर करके जाइए। नेक्स्ट है where is Tansa wildlife sanctuary situated. तो ये है सिचुएटेड महाराष्ट्र में। ऑप्शन नंबर इसका सी। महाराष्ट्र में कुछ और इंपॉर्टेंट है। महाराष्ट्र में देखिए तनोबा टाइगर रिजर्व है, काफ़ी इंपॉर्टेंट पूछा गया है। संजय गांधी नेशनल पार्क है, उसके बाद है चंदोली नेशनल पार्क है, उसके बाद है गुगामल नेशनल पार्क है, नवागांव नेशनल पार्क है, उसके बाद है फंसाद वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। ये बर्ड सेंचुरी है, ये भी पूछा गया है काफ़ी बार एग्जाम में, याद रखिए। यहाँ पे जितना भी है इसको आप वीडियो को पॉज करके एक बार पढ़ लीजिए या फिर कॉपी में हो सके तो नोट कर लीजिए, ज़्यादा अच्छा रहेगा ताकि आपको रिवीजन के टाइम वीडियो देखना ना पड़े। और ऐसे मेरा एक ई बुक है, आप चाहें तो उसको भी डाउनलोड कर सकते हैं, उसमें फोर्टीन हंड्रेड वन लाइनर क्वेश्चन है, उसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। उसके लिए आपको सिर्फ एक मोबाइल नंबर चाहिए और एक ईमेल आईडी। जैसे ही आप उसको परचेज करेंगे तो उसके बाद उसका लिंक चला जाएगा आपके जीमेल पे, और जीमेल पे से आप वहाँ से जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं। हिंदी वाला अभी नहीं आया है, इंग्लिश वाला है। हिंदी में बोलने से आप लोग हिंदी में भी ला देंगे।
नेक्स्ट है where is Chilka lake wildlife sanctuary situated, तो ये जो सिचुएटेड है ये उड़ीसा में है। उड़ीसा में कुछ और इंपॉर्टेंट सेंचुरी है, आप देख लीजिए। यहाँ पे देखिए एक है Bhitarkanika national park, Simlipal national park, उसके बाद है सतकोसिया वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और Gahirmath marine wildlife sanctuary, ये इंपॉर्टेंट है। ये इधर हाल फिलहाल में दो तीन साल में एग्जाम में काफ़ी बार पूछा गया। गहीर मठ जो है ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी ये है एक ओलिव रिडली टर्टल के लिए फेमस है। यहाँ पे याद रखिए, यहाँ जो लिख रहा लिखा रहा है नाम, नाम भी याद रखिए कि पूछा गया था ऐसा भी क्वेश्चन कि गहीर मठ बीच जो है वहाँ किस चीज़ के लिए जाना जाता है, तो ओलिव रिडली टर्टल के लिए, और ये उड़ीसा में है। नेक्स्ट है where is Abohar wildlife sanctuary situated, तो ये सिचुएटेड है पंजाब में। ऑप्शन नंबर इसका बी सही होगा। नेक्स्ट है where is Kawal wildlife sanctuary situated, तो ये सिचुएटेड है तेलंगाना में। ऑप्शन नंबर इसका डी सही होगा। नेक्स्ट है where is Mahatma Gandhi marine national park situated, तो ये सिचुएटेड है अंडमान एंड निकोबार में। ऑप्शन नंबर इसका डी। नेक्स्ट है अंडमान निकोबार में कुछ इंपॉर्टेंट, पहला तो है सैडल पीक, ये अंडमान निकोबार का सबसे हाईएस्ट पीक है, ये भी क्वेश्चन पूछा गया था, सैडल पीक नेशनल पार्क। दूसरा है रानी झांसी मैरीन नेशनल पार्क, उसके बाद है माउंट हेरात नेशनल पार्क और कॉम्बेल बे नेशनल पार्क। ये चारों में से कम से कम दो तो जरूर याद रखें, सैडल पीक वाला और ये काम्बे नेशनल पार्क, ये पूछा गया है बहुत बार। ऐसे तो सारा जितना भी यहाँ पे लिखा हुआ हूँ सारा कुछ कुछ ना कुछ एग्जाम में पूछा हुआ है। नेक्स्ट है name India smallest national park, largest तो पता था, अब स्मॉलेस्ट सबसे नेशनल पार्क जो है ये है साउथ बटन नेशनल पार्क, और ये भी अंडमान निकोबार में है, याद रखिए south button island national park. Next है where is Gangotri national park situated, Gangotri national park जो है ये उत्तराखंड में सिचुएटेड है। उत्तराखंड में और जो इम्पोर्टेंट है देखिए Corbett national park, Govind national park, Nanda Devi national park, valley of flower, उसके बाद है केदारनाथ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। ये सारा कुछ जो है उत्तराखंड में है और सारा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट देखते हैं where is Shri Venkateshwara national park situated, तो ये सिचुएटेड है आंध्र प्रदेश में। ऑप्शन नंबर इसका सी सही होगा। आंध्र प्रदेश में दो और है जो इंपॉर्टेंट है, पहला तो है नागार्जुन सागर श्रीशैलम सेंचुरी और उसके बाद है Krishna wildlife sanctuary. Krishna काफी बार एग्जाम में पूछा गया, इसको देख के जाइए। नेक्स्ट है where is Sultanpur national park situated, तो सुल्तानपुर नेशनल पार्क जो है ये सिचुएटेड है हरियाणा में। हरियाणा से एक और एग्जाम में पूछा जाता है, वो भी देख लीजिए, कालेसर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ये भी इंपॉर्टेंट है हरियाणा का। नेक्स्ट है where is great Himalayan national park situated, तो ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क जो है ये है सिचुएटेड हिमाचल प्रदेश में। ऑप्शन नंबर इसका सी सही हो जाएगा।
और हिमाचल प्रदेश का दो और है, पहला है पिन वैली नेशनल पार्क और उसके बाद है इंदर किला। ये दोनों याद रखिए हिमाचल प्रदेश से। नेक्स्ट है where is Bansad wildlife Bansad national park situated. तो बंसाद जो है ये सिचुएटेड है गुजरात में। गुजरात में कुछ और इम्पोर्टेंट है जो भी यहाँ पे आप देख सकते हैं। पहला तो इम्पोर्टेंट है गिर नेशनल पार्क, जो काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है, ये एशियाटिक लायन के लिए फेमस है। उसके बाद है marine national park gulf of Kutch, location याद रखिए। उसके बाद है वाइल्ड एस सेंचुरी, ये भी इम्पोर्टेंट है। नेक्स्ट है where is Mudumalai wildlife sanctuary situated. तो मुदुमलई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है ये है सिचुएटेड तमिलनाडु में। ऑप्शन नंबर इसका सी सही होगा। तमिलनाडु से बहुत ही इंपॉर्टेंट सारा जो है वो यहाँ पे लिखा हुआ है। पहला है गुंडी नेशनल पार्क, उसके बाद है gulf of Mannar marine national park, उसके बाद है Indira Gandhi national park, Mukurthi national park और मुदुमलई नेशनल पार्क। ये सारा जो है तमिलनाडु का है और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप लोग जरूर देख के जाइए। जो जो यहाँ पे एक्स्ट्रा मैं इंफॉर्मेशन दे रहा हूँ उसको जरूर पढ़ के जाइएगा, सिर्फ एमसीक्यू से काम नहीं चलेगा। नेक्स्ट है where is Anshi national park situated. Twenty three, twenty three का आंसर जो होगा ये होगा Anshi national park Karnataka, option number इसका ए। मैं यहाँ लिख दे रहा हूँ गोवा में सिचुएटेड है। गोवा से एक दो और नेशनल पार्क देख लेते हैं। तो पहला तो है सलीम अली बर्ड सेंचुरी, काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है। और उसके बाद है नेत्रा। नेक्स्ट देखते हैं नोक्रेक नेशनल पार्क सिचुएटेड। तो नोक्रेक जो है ये सिचुएटेड कहाँ पे है? ये सिचुएटेड है मेघालय में। ऑप्शन नंबर इसका सी सही होगा, मेघालय। नेक्स्ट है where is the Bhagwan Mahavir wildlife sanctuary situated. तो भगवान महावीर जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है ये सिचुएटेड होगा वो 25, इसका आंसर होगा option number A Goa. Next है where is Manas national park situated. तो मानस नेशनल पार्क जो सिचुएटेड है ये है आसाम में। ऑप्शन नंबर इसका डी सही होगा। नेक्स्ट है in which national park Asiatic lion is found. तो देखिए मैं क्वेश्चन पहले ही बता चुका हूँ, ये गिर नेशनल पार्क है और ये कहाँ पे है? गुजरात में, यहाँ पे एशियाटिक लायन है। नेक्स्ट है where is Palamu national park situated. यहाँ पे बेतला पलामू नेशनल पार्क है, तो ये कहाँ पे है? ये झारखंड में। झारखंड से कुछ और इम्पोर्टेंट है, पहला तो है हजारीबाग सेंचुरी और दूसरा है ये दालमा, डालमा सेंचुरी है, सलमा नहीं होगा, सॉरी यहाँ डी होगा, दालमा सेंचुरी है, ये झारखंड में दोनों लोकेटेड है। नेक्स्ट है where is Kanger valley national park situated. तो कांगर वैली नेशनल पार्क जो है ये छत्तीसगढ़ में सिचुएटेड है। ऑप्शन नंबर इसका सी सही होगा। और छत्तीसगढ़ में कुछ और है वो भी देख लीजिए। पहला तो है इंद्रावती नेशनल पार्क जो काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया, छत्तीसगढ़ में लोकेटेड है। नेक्स्ट है where is Pakhui wildlife sanctuary situated? तो पाखुई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है ये सिचुएटेड है भी छत्तीसगढ़ में। ऑप्शन नंबर इसका सी सही है। और मध्य प्रदेश का कुछ इंपॉर्टेंट यहाँ पे देख लीजिए जो काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है। मध्य प्रदेश का ये सारा जो है इम्पोर्टेंट है, एक भी मत छोड़ के जाइए, सारा को एक आप नोट कर लीजिए। Kanha tiger reserve, Bandhavgarh national park, Pench national park, Satpura national park, Panna national park, Van Vihari national park और इंद्रावती नेशनल पार्क, ये सारा इंपॉर्टेंट है, इसको एकदम रट्टा मार के एग्जाम में जाइए। ये था इस वीडियो का आखिरी क्वेश्चन। और अगर आप लोग को वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, चैनल पे नहीं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। और कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट कर सकते हैं। Social media का लिंक दिया हुआ है, Instagram, Facebook, Twitter, कहीं वहाँ से जाके आप फॉलो करके डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं। Thank you for watching.